हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra ki rasoi में। तो आज की रेसिपी क्या है आप लोग देखिएगा और अगर पसंद आती है तो लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा एंड शेयर करिएगा। तो चलिए देख लेते हैं आज की वीडियो।
तो ये देखिए गाइस, आज हम लेकर के आ गए हैं आप लोगों के लिए केले के कोफ्ते, जिसमें हमें ना बॉयल करना है और ना ही ग्रेट करना है और बेसन का भी यूज़ हमने एक से दो स्पून किया हुआ है। और कोफ्ते आप देख सकते हैं कितने यम्मी और कितने टेस्टी हैं और टमाटर भी ऐड नहीं किया। सबसे बड़ी बात है आज के कोफ्तों की कि इसमें हमने टमाटर यूज़ नहीं किया है। तो चलिए देख लेते हैं कि आज हमने ये कोफ्ते कैसे बनाए हैं। बहुत टेस्टी, बहुत यम्मी, यहाँ तक कि आपके बच्चे जो केले नहीं खाते होंगे, इस तरह से आप अगर केले के कोफ्ते बना कर देंगे ना तो बच्चे एकदम मांग मांग कर खाएंगे। इतना टेस्टी और इतना यम्मी बनता है। कुछ बच्चे जो होते हैं ना वो सिर्फ और सिर्फ इसकी पकौड़ियाँ ही आधे से ज़्यादा ऐसे ही ख़त्म कर देंगे, कोफ्ते ही ख़त्म कर देंगे। आप सब्जी बनाने जाएंगे तब तक आधे कोफ्ते ख़त्म हो चुके होंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं फटाफट। तो चलिए देख लेते हैं कि कैसे बनाना है। तो ये देखिए शुरू करते हैं अपने कोफ्ते की रेसिपी। ये देख सकते हैं गाइस, हमने ले लिए हैं चार कच्चे केले, चार से पाँच, आप अपने हिसाब से ले लीजिएगा। तो अब देखिए इन्हें हम ग्रेट वगैरह नहीं करेंगे। देखिए इनको हमने छील लिया था। छीलने के बाद में देखिए केले अगर आप छील कर ऐसे ही रख देते हैं तो काले पड़ जाते हैं, इसको धुल कर रखिएगा, केले हमारे ख़राब नहीं है, ये देख सकते हैं। तो अब हम क्या लेंगे, एक पैन लेंगे और देखिएगा इस पैन हमारा थोड़ा सा गंदा लग रहा होगा आपको क्योंकि इसमें हमने पूड़ियाँ बनाई थी बच्चों के लिए, तो सेम पैन ले लिया है। अब इसमें हम क्या करेंगे, अपने केलों को फ्राई करेंगे। दो स्पून के करीब ऑयल था, बस उसी में हम फ्राई कर लेंगे। इस तरह से थोड़ा सा ढक देंगे, उसके बाद में हम इसे फ्राई करेंगे। ये देख सकते हैं इस तरह से। देखिए इस तरह से ना पकाने पे हम आपको लास्ट में बताएंगे कि इस तरह से पकाने से क्या फ़ायदा हमको हुआ और हमने इस तरह से क्यों पकाए। आपके कोफ्ते जो हैं अगर हमारे इस तरीके से आप बनाएंगे तो आपके कोफ्ते सच में बिल्कुल अमेजिंग बनेंगे और बिल्कुल ही सारे के सारे बच्चे चट कर जाएंगे। देखिए दस मिनट में सारे के सारे करेले केले हमारे कैसे हो गए हैं, रेड हो गए हैं, ये देखिए। और ऑयल भी देख सकते हैं बिल्कुल भी नहीं ख़राब हुआ है, ऑयल भी सारा का सारा है। तो चलिए अब देख लेते हैं, इनको होने देते हैं ठंडा। फिर इनके साथ हम क्या करेंगे, देखिए हम स्पून से कट कर रहे हैं तो थोड़ा सा सख्त है, बहुत सख्त नहीं, थोड़ा सा सख्त है। तो देखिए हमने एक बारी चॉप कर लिया है प्याज, एक दो प्याज हमने ग्रेट कर लिए हैं। ये प्याज का जूस थोड़ा सा निकाल लिया है। अगर हमारी रेगुलर वीडियो देखते होंगे तो आप लोगों को पता होगा कि हम प्याज के जूस का क्या करने वाले हैं। ये देखिए मसाले डाल देंगे, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और डाल दिया जीरा पाउडर। ये देखिए थोड़ा सा डाल दिया है हमने अमचूर पाउडर खटास के लिए, क्योंकि हम इसमें टमाटर नहीं यूज़ करने वाले हैं तो थोड़ा सा टमाटर का फ्लेवर देंगे। और देखिए इसमें हम क्या ऐड करने वाले हैं, देख सकते हैं बहुत टेस्टी बनता है, बच्चे एकदम, हमारे बच्चों ने तो बहुत अच्छे से खाया था। तो ये देखिए अब हम डाल देंगे चाट मसाला।
और ये डाल देंगे हम काली मिर्ची पाउडर, ये देख सकते हैं। तो इसे हम मिक्स कर लेंगे। देखिए थोड़ा सा पानी कम लग रहा था तो अब इसमें हम ऊपर से थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे, दो स्पून के करीब, क्योंकि हमें थोड़ा सा लिक्विडी बनाना है और कुछ नहीं करना। देखिए थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया दो स्पून के करीब, ये लिक्विडी हो गया। देखिए इस तरह से घोल कर जब हम मसाले ऐड करते हैं ना, तो एक तो हमारे मसाले जलते नहीं है, ऊपर से हम यूज़ कर लेते हैं सब चीज़ों का। तो देखिए इन हम केलों को ऐसे पोटैटो मैशर से मैश कर लेंगे। देखिए ग्रेट नहीं करना हमको, पोटैटो मैशर से हम मैश करेंगे। ये देखिए, देखिए बॉयल जब हम केले करते हैं ना, तो बॉयल करने के बाद उसमें थोड़ा सा चिपचिपा और लिक्विडी रहता है, इस वजह से उसमें बेसन ज़्यादा लगता है। ये देखिए हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर, अब बेसिक से मसाले डालेंगे। ये डाल दिया हमने चार गरम मसाला, और अब इसमें हम डाल देंगे ये देखिए काली मिर्ची पाउडर, चाट मसाला। इसमें हम खटाई का यूज़ नहीं करेंगे क्योंकि हमने अमचूर पाउडर ग्रेवी वाले मसाले में हमने बना कर रखा है, तो इसलिए इसमें खटाई का यूज़ नहीं करेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे नमक। तो नमक हमारे पास गाइस देखिए इसमें हमारे पास इसमें लाल मिर्ची पिसी हुई नहीं थी, हमारे पास मसाला नमक पिसा हुआ है। अगर आप लोग देखते होंगे रेगुलर वीडियो तो हमने दी है इस मसाले मसाले नमक की रेसिपी। तो हम ये नमक डाल देंगे, इसमें मिर्ची वगैरह पिसी हुई है। तो अगर आपके पास नमक ये ना हो तो कुछ नहीं, सिंपल नमक डाल दीजिएगा और मिर्च पाउडर डाल दीजिएगा। ये देखिए दो स्पून हमने ले लिया है बेसन, कुछ भी नहीं करना है। अब इसे हम करेंगे मिक्स, ये देख सकते हैं। देखिए वैसे तो आप करे केले जब मैश करते हैं तो वो बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी गीला हो जाता है। ये थोड़ा सा डाल दिया हमने सोडा, मीठा सोडा जिसको खाने वाला सोडा कहते हैं। अब इसे मिक्स कर लेंगे। एक बात और गाइस, जब हम बॉयल करके केलों को बनाते हैं रेसिपी में तो उसमें बेसन की मात्रा कभी-कभी ज़्यादा लग जाती है क्योंकि वो पानी में बॉयल हुए होते हैं केले हमारे, इस वजह से पानी में मॉइस्चर ज़्यादा होता है केले में, इस वजह से, ठीक है। तो इसमें हमने बॉयल नहीं किया है, इसको सिर्फ फ्राई किया है, तो फ्राई से ही पक गए थे। तो प्याज डाल दिया इसमें, मिर्च डाल दिया। अब इसीलिए हमें इसमें पानी थोड़ा सा देखिए दो स्पून के करीब पानी भी लेना पड़ा, आप देख सकते हैं, ठीक है। दो स्पून हमने पानी ले लिया है, अपने डो अच्छे से डो सॉफ्ट बन जाए इस वजह से। तो आप देख सकते हैं अगर हमने बॉयल किया होता तो हमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो आप बॉयल करके भी बना सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मगर इस तरह से बनाएं तो बहुत अच्छा लगेगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि इसमें कुछ जो हमने भूने थे करेले, मतलब फ्राई किए थे, उसमें हल्का हल्का सा रेड रेड स्पॉट हो गए। तो ये भुने केलों की जो स्मेल आती है ना, बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी होती है, सोंधापन आ जाता है हमारे कोफ्तों में। तो देखिए इस तरह से छोटी छोटी सी नींबू की आकार की बॉल ले लेंगे। देखिए ज़्यादा बड़ी नहीं लेंगे, वैसे तो इसमें सारी चीज़ें पकी हुई हैं, मगर फिर भी बेसन का बेसन का यूज़ भी हमने बहुत कम मात्रा में किया है। लेकिन फिर भी आप थोड़ी छोटी छोटी बॉल बॉल लीजिएगा, जैसे हम नींबू की नींबू होता है एक छोटा सा, इस तरह से क्रैक फ्री बॉल्स बना लेंगे। तो देखिए सारी बॉल्स बनकर तैयार हो गई हैं।
ये देखिए, और चलिए अब अपने कढ़ाई के पास चलते हैं। तो ये ऑयल ले लिया है, सेम उसी कढ़ाई में हमने थोड़ा सा ऑयल बढ़ा लिया था बस। अभी देखिए एक बॉल डालकर देखिए, देखिए डालते ही एकदम से इसमें बबल नहीं निकले हैं, धीमी धीमी फ्लेम पर बबल निकलते हैं, तो इनको हमें धीमी फ्लेम पर ही डालना है, जैसे कि देखिए एकदम से नहीं बनने लगे हैं, थोड़ा सा इंतजार करने के बाद बबल्स इसमें निकले हैं। तो बस जितने आ जाएं एक बार में उतने ही फ्राई करने हैं और तुरंत डालने के बाद इनको चल टच नहीं करना है, वरना ये सॉफ्ट होते हैं थोड़े से। तो इस तरह से देखिए हम इसे कुक कर लेंगे। देखिए ये थोड़ा बहुत इसमें प्याज निकल आएगा आसपास से, क्योंकि इसमें हमने बहुत ज़्यादा बेसन का यूज़ नहीं किया है इसलिए। और प्याज हमने कट करके डाला हुआ है, अगर आप ना जान डालें कट करके, ग्रेट करके डालना चाहें तो ग्रेट करके भी डाल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो देखिए ये हमारे अच्छे से हो चुके हैं, उलटते पलटते हमने इन्हें फ्राई कर लिया है अच्छे से। और सच में ये कोफ्ते खा करके आप लौकी के कोफ्ते या और कोफ्ते खाना भूल जाएंगे, इतने टेस्टी लगते हैं, क्योंकि हमने बनाया तो हमारे बच्चों को बहुत पसंद आया। तो ये देखिए फ्राई हो चुके हैं, अब इन्हें हम निकाल लेंगे, अलग स्ट्रेनर में रख देंगे, जिससे एक्स्ट्रा जो ऑयल होगा ना वो सारा निकल जाएगा इसके अंदर। ये देख सकते हैं इस तरह से, ये देखिए नीचे टपक रहा होगा। और जो दूसरे हमने कोफ्ते बना के रखे हैं उनको फ्राई कर लेंगे। तो चलिए ये सारे फ्राई करके हम मिलते हैं, फिर दिखाते हैं आपको। तो देखिए ऑयल एक्स्ट्रा था वो निकाल दिया है, मगर हमने ले लिया है मस्टर्ड ऑयल, क्योंकि कोफ्ते वगैरह मस्टर्ड ऑयल में ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो इस तरह से हमने डेढ़ स्पून के करीब मस्टर्ड ऑयल ले लिया है, जीरा डाल दिया है एक स्पून, और इसमें हम डाल देंगे थोड़ी सी हींग, दो से तीन पिंच, क्योंकि कोफ्ते हैं। पहले प्याज डाल दिया है जो ग्रेट करके रखा था, फ्राई कर लिया है। अब इसमें हींग डाल देंगे दो से तीन पिंच और इसे फ्राई करेंगे अच्छे से। तो आप देख सकते हैं कि प्याज में पानी हमारा नहीं है ज़्यादा, प्याज का जूस नहीं है ज़्यादा, तो क्या होगा ना, प्याज जल्दी से थोड़ा सा फ्राई हो जाएगा। और मसालों में तो हमें पानी यूज़ करना ही था, तो वही प्याज का पानी मसालों में हमने यूज़ कर लिया है, मगर इससे बहुत अच्छा टेस्ट बनेगा और जल्दी बनकर तैयार होगा। ये देख सकते हैं। तो हमारा प्याज जो हो है वो हल्का हल्का सा फ्राई होने लगा है इस तरह से देखिए। तो अब इसमें हम डाल देंगे, देखिए टमाटर तो हम ऐड नहीं कर रहे हैं, तो टमाटर जैसा रंग लाने के लिए रेड हम डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, ये देख सकते हैं इस तरह से। तो इससे क्या होगा ना कि ये अच्छे से कलर देगा रेड रेड का, जैसे टमाटर डालने पर रेड हो जाता है बस उसी तरह से। तो थोड़ा सा ही डाला है। और ये जो मसाले का पेस्ट बना कर रखा था वो भी हमने ऐड कर दिया। अब इसे भी फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा पानी ले लिया क्योंकि बाउल, बाउल में जो होता है वो मसाला काफ़ी लग जाता है, तो इस तरह से हम वो पानी ले लिया है और इस तरह से डालकर फ्राई करेंगे। ये देख सकते हैं। अब देखिएगा इस टमाटर के कलर धीरे धीरे से इस पर टमाटर का कलर देखिए आने लगा है। अब इसमें डाल देंगे एक स्पून बेसन, क्योंकि हमारी ग्रेवी को थोड़ा सा गाढ़ा थिक करने के लिए कुछ, कुछ तो चाहिए, तो इसलिए हमने बेसन डाला है एक स्पून। अब इसे क्या करेंगे, हम अच्छे से पका लेंगे, बेसन और मसाले को अच्छे से पका लेंगे। एक बात और ध्यान रखिएगा, आप देख रहे होंगे कि हमने सिर्फ और सिर्फ तीन स्पून से ही ये कोफ्ते बनाकर तैयार करे हैं, क्योंकि हमने मसाले में एक, एक स्पून मसाले में डाला है और दो स्पून हमने ऐड किए थे अपने कोफ्ते में। तो देखिए इस तरह से भून लेंगे। अब मसाले में ग्रेवी में पानी ऑयल दिखने लगा है तो जो पानी है वो अपने हिसाब से आपको जितना ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से डाल दीजिएगा, क्योंकि हमें इसे पकाना भी होगा। तो हमने करीब करीब दो ग्लास डाल दिया है, ये देख सकते हैं दो से तीन ग्लास। तो इससे हम पका लेंगे। ये देखिए तो क्या है, अब इसे हाई फ्लेम पर हम कुक होने देंगे तो कम से कम पाँच मिनट तो इसे हमें कुक होने देना है हाई फ्लेम पर, जिससे क्या होगा ना अच्छे से थिकनेस आ जाएगी और जो बेसन है वो भी अच्छे से पक जाएगा, कुक हो जाएगा। अब इसमें नमक डाल देंगे तो ये वही मसाला नमक है, क्योंकि मिर्च हमारे पास थी नहीं इस वजह से। तो क्योंकि देखिए गाइस मिर्च मिर्च तो है हमारे पास, लेकिन लाइट नहीं आ रही थी, इस वजह से ग्राइंड नहीं कर पाए थे हम उसको, क्योंकि मिर्च वगैरह हम घर में ही ग्राइंड करते हैं। तो अब चलिए कोफ्ते दिखा देते हैं आपको। ये देखिए गाइस कितने सॉफ्ट कोफ्ते हैं कि ये देखिए कहीं से भी आपको कच्चा नहीं लगेगा, कहीं से भी, और स्वाद तो इतना अच्छा है कि आप ऐसे ही पकौड़ियाँ खा जाएंगे, देख सकते हैं। तो चलिए आगे देख लेते हैं। इस तरह से आप बनाकर बच्चों के नाश्ते में भी रख देना तो बच्चे शौक से खाएंगे। स्कूल कॉलेज बच्चे जाते हैं तो आप उनको नाश्ते में बना के ये दे देंगे तो काफ़ी अच्छे से खाएंगे। तो देखिए अब हमारी ग्रेवी में बॉयल आ चुका है, तो इसे अब हम इस तरह से पका लेंगे कम से कम पाँच मिनट, क्योंकि ग्रेवी जितनी अच्छी पकी होगी उतनी ही अच्छी स्मेल आएगी और टेस्ट आएगा। आप देख सकती हैं इसमें टमाटर हमने ऐड नहीं किया, मगर कलर देखिए रेड रेड टमाटर जैसा आने लगा है। तो देखिए इसी तरह से आप क्या करेंगे, इसे ढक कर पकाएंगे पाँच मिनट। तो देखिए थिक होने लगा है। तो बस इतना ही थिक हमें करना था। अब इसमें हम डाल देंगे अपने बनाए हुए कोफ्ते, और कोफ्ते डालने के बाद करीब करीब दो से तीन मिनट ही पकाना है, इससे ओवर कुक नहीं करना है। अगर आप इससे ज़्यादा कुक कर दोगे ना तो कोफ्ते हार्ड हो जाएंगे और वो इसकी ग्रेवी नहीं पियेंगे। तो इसमें कस्तूरी मेथी डाल दी जिससे कि स्मेल थोड़ा सा अच्छी आने लगे। इस तरह से ढककर दो मिनट पका लेंगे। देखिए दो मिनट पक गया है तो बंद कर देंगे। एक बात और गाइस, हम इसे तुरंत आपको दिखा रहे थे सर्व करके, मगर अगर आप इसको पंद्रह से बीस मिनट के लिए छोड़ देते हैं ना तो आप देखेंगे कि बहुत टेस्टी बन के आएगा एकदम। कोफ्तों ने सारा का सारा ग्रेवी पी लिया होगा इस तरह से। तो इसको दस से पंद्रह मिनट जरूर रखें। तो देखिए दस से पंद्रह मिनट हमने रख दिया है, रख दिया था। तो देखिए आप इसकी ग्रेवी देख सकते हैं कितनी थिक और कितनी यम्मी लग रही है देखने में। शायद कैमरे में उतना अच्छे से कैप्चर नहीं कर पाया है कैमरा, मगर बहुत टेस्टी बहुत अमेजिंग बनी थी रेसिपी। तो ये देखिए अगर पसंद आ रही हो हमारी रेसिपी तो please like subscribe and share करिएगा। देखिए घर घर में रखी हुई दूध की मलाई, उसको हम थोड़ा सा इस तरह से स्पून से फेंट लेंगे और ये हम ऐड कर देंगे। तो देखिए कितने अच्छे से कोफ्ते हमारे सज गए हैं, बहुत अच्छे बहुत ही यम्मी। तो प्लीज़ अगर ये रेसिपी हमारी अच्छी लगी हो तो please like subscribe and share करिएगा और बताइएगा कमेंट में कि ये रेसिपी हमारी कैसी लगी आप लोगों को। तो देखिए कट करके भी दिखा देते हैं। ये देखिए सिर्फ पंद्रह मिनट में ही देख सकते हैं कोफ्ते में पान कितना ज़्यादा ग्रेवी भर गई है। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। बाय।